हेलो दोस्तों, welcome to परीक्षा की तैयारी। आज है एक नवंबर और आज जितने भी current affairs question बनते हैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा और रोज़ाना current affairs पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है? हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है? तो दोस्तों जो है लेबनान, लेबनान देश के जो प्रधानमंत्री है उन्होंने अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। लेबनान के प्रधानमंत्री थे साद हरीरी। कौन थे? साद हरीरी, जिन्होंने 29 अक्टूबर 2019 को अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है, लेबनान के प्रधानमंत्री ने। याद रखिएगा दोस्तों, लेबनान के प्रधानमंत्री ने साद हरीरी ने 29 अक्टूबर 2019 को अपने, अपने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। तो चलिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में विश्व स्ट्रोक दिवस किस तिथि को मनाया गया? विश्व स्ट्रोक दिवस, तो विश्व स्ट्रोक दिवस दोस्तों 29 अक्टूबर 2019 को मनाया गया, यानी कि इसका बी ऑप्शन सही होगा, 29 अक्टूबर 2019 को मनाया गया। अब विश्व स्ट्रोक दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों विश्व स्ट्रोक दिवस मनाने का उद्देश्य वैश्विक स्वास्थ्य एजेंडे के साथ लड़ाई और उसके स्थिति, उसके कंडीशन के साथ उसके वैश्विक स्वास्थ्य एजेंडे पर लड़ाई और उसकी कंडीशन से लड़ने की क्षमता पे वृद्धि, इसका उद्देश्य है। तो हाल ही में विश्व स्ट्रोक दिवस 29 अक्टूबर को मनाया गया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में किस देश के क्रिकेट टीम के कप्तान को आईसीसी ने क्रिकेट के सभी रूपों से प्रतिबंधित कर दिया गया है? हाल ही में किस देश के क्रिकेट टीम के कप्तान को आईसीसी ने क्रिकेट के सभी रूपों से प्रतिबंधित कर दिया गया है, बैन कर दिया है? तो बांग्लादेश के क्रिकेट टीम के कप्तान को दोस्तों आईसीसी ने प्रतिबंधित कर दिया है। बांग्लादेश के कप्तान है दोस्तों शकीब अल हसन। शकीब अल हसन को आईसीसी ने प्रतिबंधित कर दिया गया है।
तो दो वर्षों के लिए दोस्तों, दो वर्षों के लिए बांग्लादेश के कैप्टन शकीब अल हसन को आईसीसी ने प्रतिबंधित कर दिया गया है। अब प्रतिबंधित करने का कारण क्या था, बैन करने का कारण क्या था, यह जान लो। तो दोस्तों जो शाकिब अल हसन का संपर्क सटोरियों से था, शकीब अल हसन का संपर्क सटोरियों से था और शकीब अल हसन ने आईसीसी को इसकी रिपोर्ट नहीं बताई थी। इसी कारण आईसीसी ने cricket team, Bangladesh cricket team के कैप्टन शकीब अल हसन को दो वर्षों के लिए बैन कर दिया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में एनएसजी के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एनएसजी के महानिदेशक के रूप में दोस्तों अनूप कुमार सिंह को नियुक्त किया गया है। तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, अनूप कुमार सिंह को, जो अहमदाबाद के पूर्व पुलिस कमिश्नर थे अनूप कुमार सिंह, और यहाँ आईपीएस के वरिष्ठ अधिकारी है, जिसे गृह मंत्रालय द्वारा एनएसजी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। किसे? अनूप कुमार सिंह को, जो कि पूर्व अहमदाबाद के पुलिस कमिश्नर थे और ये आईपीएस के वरिष्ठ अधिकारी है, जिसे गृह मंत्रालय द्वारा एनएसजी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है अनूप कुमार सिंह को। याद रखिएगा दोस्तों, जो अहमदाबाद के पूर्व पुलिस कमिश्नर थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत पर्व का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा। किसके द्वारा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत पर्व का आयोजन किया गया है। तो इसका आयोजन दोस्तों 31 अक्टूबर से 3 नवंबर तक नई दिल्ली के इंडिया गेट के लॉन नंबर सिक्स में एक भारत श्रेष्ठ भारत पर्व का आयोजन किया गया है। किसके द्वारा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा। कहाँ किया गया है? नई दिल्ली के इंडिया गेट के लॉन नंबर सिक्स में। कब से कब तक? 31 अक्टूबर से 3 नवंबर 2019 तक मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत पर्व का आयोजन किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में देवेंद्र फडणवीस को भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में किस राज्य द्वारा चुना गया है? तो इसका ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी महाराष्ट्र द्वारा देवेंद्र फडणवीस को देवेंद्र फडणवीस को भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में नियुक्त किया गया है। महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस है, जिसे महाराष्ट्र राज्य द्वारा देवेंद्र फडणवीस को भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों question number six, the Anuquit river किस नदी की जीवनी है? द अनिक्विट रिवर किस नदी की जीवनी है? अनिक्विट मतलब निर्विवाद, निर्विवाद। द अनिक्विट रिवर किस नदी की जीवनी है? तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी इसकी जीवनी है द अनिक्विट रिवर, निर्विवाद। ब्रह्मपुत्र की नदी, ब्रह्मपुत्र नदी की जीवनी है द अनिक्विट रिवर। इसके इतिहासकार है दोस्तों अरूप ज्योति सैकिया। कौन है? अरूप ज्योति सैकिया, जिन्होंने एक किताब लिखा है द अनिक्विट रिवर, किस नदी के नाम पर? ब्रह्मपुत्र नदी के नाम पर। और यह किताब दोस्तों इसी माह नवंबर में प्रकाशित होने वाला है, जिसे पुस्तक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा प्रकाशित किया गया है। ब्रह्मपुत्र नदी की जीवनी है द अनिक्विट रिवर, जिसे अरूप ज्योति सैकिया के द्वारा लिखा गया है और यह किताब इसी माह नवंबर में प्रकाशित होने वाला है, जिसे पुस्तक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा प्रकाशित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 35 लाख का जुर्माना लगाया है? तो ऑप्शन है दोस्तों SBI, PMC bank, Tamil Nadu mercantile bank, Punjab national bank. तो दोस्तों हाल ही में आरबीआई ने तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक पर 35 लाख का जुर्माना लगाया है। अब जुर्माना क्यों लगा है, इसका कारण आप जान लो। तो दोस्तों तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक ने धोखाधड़ी वर्गीकरण के तहत और मानदंडों का उल्लंघन किया है। इसी कारण दोस्तों आरबीआई ने तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक पर 35 लाख का जुर्माना लगाया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2019 का विषय क्या है? सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2019 का विषय क्या है? गरीबी हटाओ, अखंडता जीवन का तरीका, आर्थिक सुधार, उन्मूलन भ्रष्टाचार। तो दोस्तों सतर्कता जागरूकता सप्ताह, सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2019 का विषय है ऑप्शन नंबर बी, अखंडता जीवन का तरीका या अखंडता जीवन का मूल या अखंडता जीवन का नियम। दोस्तों सतर्कता जागरूकता सप्ताह किसके द्वारा मनाया गया है? केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा। किसके द्वारा? केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह 28 अक्टूबर 2019 से 2 नवंबर 2019 तक मनाया जाएगा। केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा अखंडता जीवन का तरीका, इसे सतर्कता जागरूकता सप्ताह का 2019 का विषय है अखंडता जागरूकता, अखंडता जीवन का तरीका या अखंडता जीवन का नियम। सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2019 का विषय है, इसे केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा 28 अक्टूबर 2019 से 2 नवंबर 2019 तक मनाया जाएगा। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन और सबसे लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य द्वारा अपना 19वां राज्य उत्सव मनाया गया है? असम, तेलंगाना, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़। तो दोस्तों हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा अपना 19वां राज्य उत्सव मनाया गया है। छत्तीसगढ़ भारत के देश के नक्शे में कब आया था? 1 नवंबर 2000 को। 1 नवंबर 2000, 2000 को छत्तीसगढ़ स्टेट राज्य बना था और इसको 19 साल हो गए दोस्तों। 19वां राज्य उत्सव अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा मनाया गया है। तो दोस्तों ये रहा टॉप टेन करंट अफेयर्स जो कि 1 नवंबर 2019 के है। दोस्तों प्रतिदिन करंट अफेयर क्वेश्चन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।